इवरीवान, माई नेम इस स्वीटी पठालिया एड वेलकम तो SB Academy Classes तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिसकस करेंगे कन्वर्जन्स के बारे में सबसे पहले चीज तो मैं यह कहना चाहती हूँ conversions को लेके बहुती ज़ादा बच्चों के अंदर pressure होता है बहुती ज़ादा हुआ होता है ठीक है fear होता है मलब ऐसा लगता है कि conversion तो पता नहीं कि आप एक पहाड हो गया तो सबसे पहले चीज तो ये conversion इतनी मुश्किल होती नहीं है जितना कि हम उसको बना देते हैं ठीक है प्राक्टिकल बिल्कुल बात कहूंगी मैं ठीक है अगर आप चाहते हैं कि आपको conversions अच्छे से आए तो सबसे पहले आपके जो चार चैप्टर है और ग्यानिक के हेलोलकेंस, हेलोरींस, अलकोहल्स, फिनोल्स, एथर्स, एल्डिहाइट, कीटोन्स, कार्बोक्सलिक एसिड और कंपाउंट्स कंटेनिंग नाइट्रोजन मतलब कि अमीन्स ये चार चैप्टर्स आपको अच्छे से आने चाहिए एट लीस्ट जो रियाक्शन्स हैं उनसे आप लोन होने चाहिए आपको पता होना चाहिए कि हाँ इस तरीके की रियाक्शन हमारे सेलेबस में है और इस रियाक्शन का काम कहां आता है, क्या करती है ये बिल्कुल सिंपल वैसे है, कि सपोज आपको मैट्स सीखनी है मैट्स के आपको कुछ क्वेशन्स करने है बट अगर आपको एडिशन, सब्ट्रेक्शन, माल्टिप्लिकेशन, डिवीजन नहीं आता है तो आप किसी अच्छे कोशन को नहीं कर सकते डिफरेंस समझ रहे हो, बात समझ रहे हो, ये होता है ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि कन्वर्जन्स आपको समझ में आए तो आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि भई हम किसी चीज की रियाक्शन कराते टाइम अगर कोई रियेजन डाल रहे हैं, अगर कोई केटलिस्ट डाल रहे हैं या किसी के साथ अगर हम रियाक्शन करा रहे हैं तो उससे क्या बनने वाला है मैं आपको क्या दूं कि आप इस रियाक्टिंट से इस प्रोड़क्ट को बनाओ पर आपको पता तो होना चाहिए कि हमारे syllabus में हमने क्या क्या चीज़े पड़ी है oxidizing agents क्या होते हैं, reducing agents क्या होते हैं अगर हम किसी substance को add कर रहे हैं, तो उसका function क्या है, उसका काम क्या है तो आपको known होना चाहिए 12th के 4 organic chapters मैंने करा रखे हैं आप playlist में जाके देख सकते हैं, उनको देखिए फाइदे में रहेंगे, ठीक है अगर आपको organic के 4 chapters नहीं आते हैं या आपने नहीं पढ़े हैं पहले उनको पढ़िए उसके बाद आप इस lecture को देखिए अगर नहीं आ रहे हैं, ठीक है अगर आपको वो chapters नहीं आते हैं और आप सीधा यहां से शुरुआत करते हो कि चलो आओ हम conversions सीखते हैं नहीं आएगा मैं seriously कह रही हूँ आपको नहीं आएगा मैं आपसे जूट नहीं कहूंगे कि आओ चलो मैं आपको conversions पढ़ाती हूं और इतने अच्छे से कराऊंगे अगर आप zero level के भी हो तब भी आपको conversions आजाएगी ऐसा नहीं है अगर आपको counting नहीं आती है आप maths के questions नहीं कर सकते simple सी बात है ठीक है? तो पहले जाईए organic के चारो chapters पढ़कर आईए याद भी अगर आपको नहीं है न तो पढ़के आओ at least आप known रहोगे कि हाँ आपने ऐसा कुछ देखा था हाँ हमने ऐसा कुछ सुना था उसके बाद हम लोग conversion को better तरीके से या आप कहा सकते best तरीके से समझ पाएंगे clear है? तो चलिए start करते ठीके? तो अब देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें conversions की तो conversion में क्या होता है? convert करते हैं क्या करते हैं? convert करते हैं, simple basic सी बात है, आपको मैं कह सकती हूँ कि मैंने आपको methanol दिया आप मुझे ethanol बना के दिखाओ मैं आपको कह सकते हूँ मैंने आपको ethanol दिया आप मुझे methanol बना के दिखाओ ठीके? तो conversion का मतलब क्या है? convert करना? किसी भी एक चीज से हम दूसरी चीज को convert करते हैं ठीके? अब देखिए सबसे पहले हम इस conversion वाले topic में ये देखेंगे कि हम carbon को बढ़ा कैसे सकते हैं ठीके? पहले हम carbon को बढ़ाना सीखेंगे फिर उसके बाद हम carbon को कम करना सीखेंगे तो सबसे पहले हम लोग carbon को बढ़ाना सीखेंगे कि हम carbon को कैसे बढ़ा सकते हैं carbon को बढ़ाने के आपके syllabus में total तीन method हैं मैं आपको चार मेथड सिखाऊंगी ठीक है चौथा मेथड आप लोग अपने competitive exams वगेरा में यूज कर सकते हो सुन लो सुनने में तो क्या हर्ज है है ना तरीके पता होने चाहिए तो कार्बन बढ़ाने का सबसे पहला तरीका होता है by woods reaction woods reaction इत्ती famous reaction है 11th से पढ़ते आ रहे हैं हम लोग ठीक है अलकेन बनाने के लिए हम लोग woods reaction को यूज करते हैं 11th के hydrocarbon chapter में पढ़ते हैं बहुत important होती है दूसरे होती है by kore house kore house reaction भी 11th में आती है बट मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से कि आपके syllabus में नहीं है तो school में आपको कराते नहीं है ठीक है बट फिर भी हम लोग kore house reaction क्या होती है इस बारे में जरूर discussion करेंगे ठीक है इसी के बारे में बात कर रही थी कि ये आपके syllabus में नहीं है बट फिर भी मैं आपको करा दूँगे क्योंकि आपको तरीका पता होना चाहिए थर्ड है by cyanide group cyanide group भी आप लोग लिख सकते हो अगर चाहो तो cyanide group की मदद से भी हम लोग carbon बढ़ा सकते हैं और चौथा है बहुत ही important बाई ग्रिगनाड वी एजेंट ग्रिगनाड से related एक question आपको बोड में जरूर मिलेगा competitive exams में भी मिल सकता है और इतनी important इसकी reaction होती है conversion जब आप करोगे तो करने में आपको बहुत मज़े आएंगे क्योंकि interesting सा होता है समझ में आता तो already अच्छा लगता है हमें कि हाँ चलो हम करते हैं हम चलो करते हैं ठीक है तो ये काफी important है ये भी आपकी काफी important है ये syllabus में नहीं है और what's reaction तो है ये बहुत important 11 से पढ़ते आ रहे हैं ठीक है तो इसको note करिए फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं what's reaction जो है और core house reaction जो है इन दोनों में difference क्या होता है यहां से हम लोग बना सकते हैं symmetrical alcan इसको हम use करते हैं symmetrical alcanes बनाने के लिए ठीक है और core house reaction को हम लोग use करते हैं unsymmetrical alcanes बनाने के लिए इनसे symmetrical alcanes बनते हैं और इनसे unsymmetrical alcanes बनते हैं collectively अगर मैं बात करूँ ठीक है तो ये दोनों के दोनो reaction basically आपकी use होती है lower alkanes से higher alkanes की conversion के लिए lower alkanes से ऐसे alkanes जिनमें कम carbon है अगर आप चाहते हों उनमें carbon बढ़े तो higher alkanes में change करने के लिए आप इन दोनो reactions को use करते हो तीक है? specially what's reaction? symmetrical alkanes के लिए और core house unsymmetrical alkanes की preparation के लिए या conversion के लिए okay unsymmetrical समस्ते हो यहाँ पे आपकी odd number of carbons आएंगे यहाँ पे आपकी even number of carbons आएंगे ठीक है? अब देखिए cyanide group हो गया grignard reagent हो गया इन reactions को हम लोग ज़ादा तर use करते हैं जैसे यहाँ पे क्या है? हम alkanes especially alkanes बनाने के लिए यूज कर रहे हैं जैसे woods reaction को इन दोनों reactions को हम लोग क्या करते हैं? other compounds बनाने के लिए या other compound की conversion के लिए use करते हैं जैसे आपके alcohol, alcohol की reaction amines की reaction, aldehyde की reaction वो ज़ादा तर आपको इन से देखने को मिलेगी alkane की reactions जो हैं वो ज़ादा तर आपको इन से देखने को मिलेगी ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ? इससे भी थोड़ा-थोड़ा हलका hint लगने लग जाएगा आपको जब हम conversion के question करेंगे मैं कहूंगी कि देखो alkane है या alkane बनाना है तो alkane के लिए कौन सी famous reaction होती है तो आपके दिमाग में फटा-फटा आएगा फिर दूसरे other compounds जो होते है other functional group जिन में आ रहा होता है उनके लिए हम लोग cyanide group grignard reagent इनकी मरत लेते हैं और ये जो method है इन ये चार method अच्छे से अभी याद कर लो अभी याद कर लो ठीक है कि हमारे पास ये चार तरीके होते हैं जिन से हम carbon बढ़ा सकते हैं जब भे आपके पास conversion के question आएंगे आप सबसे पहला काम आपका क्या होगा panic नहीं हो ना ठीक है panic बिलकुल नहीं हो ना दूसरी चीज आपके दिमाग में क्या आनी चाहिए कि क्या दे रखा है क्या बनाना है किसमें convert करना है उनके structure लिखने है second काम क्या होगा observe करके आप उनके structure लिखोगे कि अच्छा ये दे रखा है ये बना रखा है reactant में ये है product में हमें ये डालना है क्या changes है carbon बढ़ रहे है कि घट रहे है अगर carbon बढ़ रहे है तो सबसे पहले आपके दिमाग में ये चार options ही आने चाहिए कि इन चार तरीकों से मैं carbon को बढ़ा सकता हूँ या बढ़ा सकती हूँ ठीक है उसके बाद और observe करो कि lower alkane से अगर higher alkane बनाना है देखो कैसा है symmetrical है कि unsymmetrical है सीधा answer मिलेगा किस reaction से बनाना है ठीक है अगर आपको alkane नहीं बनाना है अगर आपको other compounds बनाने है तो आपके दिमाग में ये दो reactions आनी चाहिए कि अच्छा क्या हम इनकी मदद ले सकते हैं कारवन बढ़ाने के लिए क्या हम कुछ ऐसा करके कुछ भी करके इन reactions की मदद लेके क्या हम कारवन को बढ़ा सकते हैं तो इस तरीके से step by step दिमाग चलाना है ठीक है conversions बहुत असान होती है आप पढ़कर देखो समझ कर देखो आपको खुद को अंदर से लगेगा कि हाँ मुझे conversion आ गए ठीक है सबसे पहले तो अपने अंदर का जो fear है या जो आप लोग इतना पैनिक हो जाते हो conversion है conversion है क्या करें तो वो चीज़ आप लोग निकाल दीजे दिमाग से मन से निकाल दीजे और सबसे पहले दिमाग में ये डालो कि हाँ conversions असान होती है सिर्फ हमारी सीखने की देर है जो हम already कर रहे हैं सीख रहे हैं तो conversions के questions करने के लिए कुछ time बाद हम capable हो जाएंगे ठीक है चलिए अब आगे बढ़ते हैं एक काम की बाद जो आपको ध्यान रखनी है जब भी हम इन चार मेथट्स को यूज करेंगे ठीक है mostly मैं यह नहीं कहा रही हूँ हमेशा जादा तर mostly हम लोग क्या करेंगे अपने जो भी starting reagent है उसको कोशिश करेंगे कि हम alkyl halide में change कर सके alkyl halide का दूसरा नाम क्या होता है hello alkin ठीक है अब ऐसा क्यूं है दिमाग में आना चाहिए कि ऐसा क्यूं है कि हमारी priority यह रहेगी कि जो भी हमारा starting में compound दे रखा या reactant दे रखा उसको हम alkyl halide में change करें alkyl halide का दूसरा नाम क्या होता है hello alkin चैप्टर पढ़ा है तो आपको यह चीज बहुत अच्छे से पता होगी कि hello alkin में cx bond बनता है hello alkin में कैसा bond बनता है carbon का और halogen का और halogen क्या होते है fluorine, chlorine, bromine iodine जितने भी halogen होते हैं जितने भी halogen होते हैं वो सारे के सारे carbon से जादा electro negative होते हैं और अगर जादा electro negative है तो क्या करेंगे electron density को अपनी तरफ pull करेंगे अगर अपनी तरफ electron density को pull कर रहे हैं एक तरफ electron जादा दूसरी तरफ electron density कम जो bond है वो क्या हो जाएगा weak जो दोस्ती है जो friendship है वो तब अच्छे चलती है कि मैं जितना contribution कर रहे हूँ friendship में मेरी friend भी उतना contribute कर रहे है तो हम क्या रहेंगे बहुत अच्छे friends रहेंगे ठीके बट एक का contribution है और दूसरे का है ही नहीं तो क्या friendship चलेगी नहीं चलेगी एक friend faithful है दूसरा है ही नहीं तो in the same way chemistry में भी bond तब strong बनता है जब दोनों की electron negativity same हूँ ठीके जितने force of attraction से ये atom इन bond के electron को attract कर रहा है उतने ही force of attraction से ये भी कर रहा है तो क्या रहेगी electron density symmetrical और bond क्या रहेगा strong ठीके तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी हमारे हेलो अलकेंस होते हैं उनमें electron density जो है वो क्या होती है अलग-अलग तो electron density के difference की वज़ा से ये bond होता है weak जिसे हम chemistry में कहते हैं polar और weak bond है तो जल्दी तूटेगा और जल्दी जो तूटेगा वो जल्दी react करेगा तो क्योंकि ये reactive होते हैं अपने polar covalent bond की वज़ह से इसी लिए हम starting material को या starting reactant को starting material या starting reactant को alkyl halide में change करते हैं because they are very very reactive और जल्दी से इनके बीच का CX bond जो है वो तूट जाता है क्यों तूट जाता है electron density symmetrical नहीं है क्यों symmetrical नहीं है क्योंकि electron negativity में difference है एक जाधा electronegative है एक कम electronegative है clear है ठीके तो चलिए अब हुम क्या करते हैं जो मैंने आपको 4 reactions बताईए न एक एक करके पहले थोड़ा सा उनको समझ लेते हैं ठीके फिर भई पता तो होना चीए किस reaction में क्या होता है उसी के बाद तो implementation कर पाओगे जिनने नहीं पता है उनके लिए मैं बता देती है सबसे पहले हम लोग discuss करते हैं woods reaction कौन सी reaction? woods reaction बहुती famous reaction है याद रखा करो अगर chemistry के students तो ठीक है? याद रखा करो चलिए अब general reaction जो होती है woods reaction वो क्या होती है कि भई हम alkyl halide लेते है ठीक है? उसे हम sodium metal के साथ react कराते है दो sodium के atom लग रहे है alkyl halide के भी दो molecules लगते है in the presence of dry ether ठीक है? तो यहाँ से क्या होता है? nax बहार निकलता है यहाँ से क्या होता है? nax बहार निकलता है और यह आर इस r के साथ combine करता है और यह बनाता है higher alkyne अब देखो जैसे मालो तुमने यहाँ पे अगर ch3x लिया है ठीक है? तो इस reaction से देखो तुमको क्या मिलेगा? इस reaction से तुमको मिलेगा ch3 ch3 ठीक है? और यहाँ से क्या भार निकलता है? 2 times nax clear है? ठीक है? यहाँ पे भी निकलेगा तो आप यह देखो यह होती है आपके woods reaction woods reaction कब हो रही है? जब आपने क्या लिया? alkyl halide अब मान लो for example आपके पास question आया कि भई आपको convert करना है methane को ethane में ठीक है? तो सबसे पहला काम क्या होगा? सबसे पहला काम structure नहीं लिखना है सबसे पहला काम है panic नहीं होना है ठीक है? बहुत होते हो तो सबसे पहला काम है panic नहीं होना ठीक है? यह मैं इसले कह रही हूँ थोड़ा सा easily आप light होकर समझो तो आप क्या करेंगे? हम लोग लिखेंगे methane जो है CH4 ethane जो है? वो क्या है? CH3 CH3 इससे मुझे इससे बनाना है यहाँ पर एक कार्बन है यहाँ पर दो कार्बन है alkane से higher alkane बनाना है higher alkane बनाना दिमाग में कौन से reaction आनी चाहिए? woods reaction, kore house reaction ठीक है? उसके बाद यह देखेंगे कि कैसा बनाना है? symmetrical बनाना है कि unsymmetrical बनाना है? तो यहाँ पर क्या है? even number of carbons यानी के symmetrical तो हमारी किस से बन जाएगी? woods से अब दिमाग में आना चाहिए कि अच्छा woods reaction क्या होती है? woods reaction यह होती है ठीक है? अब woods reaction के लिए क्या चाहिए होता है? alkyl halide हमारे पास starting में क्या है? alkane तो सबसे पहले हम alkane से alkyl halide बनाएंगे फिर alkyl halide बनाने के बाद हम लोग woods लगा के अपना desired product बना लेंगे यह कब बनेगा? यह तब बनेगा जब आपके पास CH3X होगा CH3X कैसे बनाना है? CH4 से उसके बारे में discussion करेंगे अब alkyne में अगर आप चाहते हो substitution reaction कराना है hydrogen को replace करेगा हेलोजन एक ही तरीके से reaction होती है free radical mechanism याद रखो अलकेन light की presence में या high temperature पे 500 से उपर जाता है temperature ठीक है? तो light या फिर heat की presence में बहुत higher temperature पर क्या करता है अगर आप halogen डाल रहे हो तो जैसे कि suppose आपके पास CH4 है और आप इसकी क्लोरीन के साथ reaction करा रहे हो light की presence में तो free radical mechanism होता है chlorine जो है वो homolytic fission के according break करता है radicals generate होते हैं CL radical CL radical ठीक है? और CH4 जो है tetraedral geometry होती है पर अभी मैं फिलाल नहीं बना रही इसमें भी homolytic fission होता है ये भी बनाएगा methyl radical H radical एक H radical के साथ CL radical जुड़ेगा HCL बनाएगा और CH3 radical के साथ ये radical जुड़ेगा ये बनाएगा CH3 CL ठीक है? तो यही तो चाहिए यही तो चाहिए आप लोगों को तो आप क्या कर सकते हो? सबसे पहला जो आपका काम होगा CH4 में आप लोग डालोगे chlorine और light की presence पे ठीक है? उसके बाद अच्छा कुछ बाते हैं जो ना मैं आपको बताना चाहती हूँ कुछ basic basic सी बाते ठीक है? जब भी हम conversion करते हैं जो भी आप डाल रहे हो ठीक है? जैसे आपने chlorine के साथ reaction कराई light की presence में उसे arrow के उपर लिखना है अगर आपका कोई by product निकल रहा है arrow की नीचे minus करके by product दिखा दो जैसे मालो इसमें suppose hcl निकलेगा तो मैंने लिख दिया minus hcl करके ठीक है? यहाँ पे आप ऐसे नहीं करोगे ठीक है? यहाँ पे आप ऐसे by product को नहीं लिखोगे convergence में by product को हम ऐसे नहीं लिखते अगर आप by product लिखना चाहते हो आप arrow के नीचे minus करके लिख दो, minus का मतलब है कि यह बहार निकल गया ठीक है? और भी conversion में न कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है जैसे कि suppose आप माल लीजे सपोज जैसे कि आपके पास toline है ठीक है? और आप toline में का nitration करना चाहते हो आपने nitrating mixture डाला concentrated hno3 plus concentrated h2SO4 ठीक है? आप इसका nitration करना चाहा रही हो और जब आप nitration करते हो तो आपको दो product मिलते हैं ठीक है? यह ortho and para substituting होता है तो आपको एक मिलेगा ortho पे NO2 group और एक आपको मिलेगा para पे तो इस reaction से दो product मिलते हैं यह सब को पता यह दुनिया जहाँ को पता है कि हाँ यह दो product मिलते हैं बट जब आप conversion कर रहे हो अगर आपको इसकी requirement है न तो आप इसको ही लिखकर reaction को आगे मलब आगे के step को proceed कर जाओगे आपको ortho वाला लिखने की जुरत नहीं है ठीक है अगर आपको ortho वाले का काम है तो आप इस reaction को कराके ortho का लिखके आगे reaction को proceed करोगे भई जिसमें और further convert करना है आपको पैरा वाला लिखने की जुरत नहीं है तो कहने का मतलब क्या है असान शब्दों में उसको लिखते हैं जिससे मतलब होता है जो काम आने वाला है जो काम नहीं आने वाला है जो उसके साथ as a by product बन रहा है या जो हमारा center of attraction नहीं है उसको हम नहीं लिखते तो panic नहीं होना है कि अरे हम यह करते हैं दो product बनता है मैडम ने यहीं क्यों लिखा दूसरा क्यों नहीं लिखा वो नहीं लिखते हैं उसकी जुरत नहीं होती है clear है ठीके तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे साथी साथ बहुत अच्छा तरीका रहेगा बहुत अच्छी बात होती है अगर आप mention करते हुए चलो कि भई आप कौन से reaction कर रहे हैं अलकेन है अलकेन में अपने क्लोरीन डाला लाइट की प्रेजन्स में डाला आप यहां पर लिख सकते हो है है लोगीनेशन कि हम भई हैलोगीनेशन reaction कर रहे हैं clear है ठीके और वह भी लिख सकते हो आपकी बाइप्रोडक्ट माइनस हल निकल गया ठीके यह में बहुत बेसिक बेसिक से बाते बता रही हूं कि भाई मतलब इन सब चीजों का थ्यान रखा करो अच्छी बाते होती है यह जो आप नेगलेक्ट कर देते हो अब CH3Cl बन गया हमें यहीं चाहिए है ना हमें यहीं चाहिए मैं यहाँ पर लिख देती हूं CH3Cl चाहिए अब देखो एक और काम की बात अगर आप CH3Cl आपको चाहिए यहाँ पर टू टाइम्स नहीं लिखोगे वोट्स रियाक्शन में हमें टू टाइम CH3Cl चाहिए होता है बट आप क्या करोगे आप यहाँ पर लिखोगे सोडियम आपको टू टाइम्स लिखने की विज़ुरत नहीं है आप लिखोगे एथर और नीचे मेंशन कर दोगे वोट्स रियाक्शन तो वोट्स रियाक्शन अब नीचे आपने मेंशन कर दी इसका मतलब कॉमन सी बात है कॉमन सेंस है वो बीद कि ईय कि सोडियम बट आंजम लगेगा और आपका यह अब cm की balancing करने चले तो आपकी आगे की चीजे खराब हो जाएंगी आप लिखना चाहते हो ठीक है तो मुझे नहीं लगता उसके marks कोई गाटेगा बड़ जब लिखा ही नहीं जाता तो क्यों लिखोगे क्लियर है ठीक है उसके बाद चलो आगे बढ़ते हैं वुट्ज रियक्शन हो गई भाई लिख दिया अब वुट्ज रियक्शन में प्रोड़क्ट क्या बनता है ये तो सिर्फ इसी को लिखेंगे और यही हमें बनाना था सोच रहे होगे दो स्टेप है मैं आपने पता नहीं कितनी कहानी से सुना दी ठीक है पर मैं आपको काम की बाते बता रही थी कि भई कनवर्जन तो ठीक है सीख रहे हो उसके साथ उससे रिलेटिट बाते भी सीखो ताकि आपके राइटेंग स्किल्स जो है वो लब सुधरे अच्छे हों ठीक है सिरफ टॉपिक पढ़ना या आपके कॉंसेप्ट अच्छा होना आपको एक अच्छा सुडेंट नहीं बनाता आप अपना आपने जो भी अंडरस्टांड किया टॉपिक से रिलेटिट आप उसको कितना ब्यूटिफुली रिप्रेजेंट करते हो आपक अच्छे तरीके से रखो और जब उसको रिप्रेजेंट करते हो तो उसको भी ब्यूटिफुली रिप्रेजेंट करो ठीक है नोट का रही है इसको नेक्स्ट रियक्शन है हमारी कोरे हाउस रियक्शन किस लिए फेमस है अगर हमें अन्सिमेट्रिकल अलकेन बनाना हूँ कोरे हाउस रियक्शन किसके लिए फेमस है अगर हमें अन्सिमेट्रिकल अलकेन बनाना है तो ठीक है अन्सिमेट्रिकल अलकेन बनाने के लिए कोरे हाउस रियक्शन को हम यूज करते है फॉर अन्सिमेट्रिकल अलकेन अब देखिए अन्सिमेट्रिकल अलकेन के में हमारे प ओड नमबर ओफ कारबन आटम्स तो इस में हम लोग क्या करते हैं RX लेते हैं रियक्शन गराते हैं उसकी लीथियम के साथ in the presence of dry ether तो क्या होता है कि हैलोजन को लेके हलाइट बनाता है और एक लीथियम जो है वो R के साथ जुड़ जाता है तो ये बनाता है RLI plus LIX ठेक है उसके बाद हम क्या करते हैं इस अलकाइल लीथियम की रियाक्शन कराते हैं Q plus iodide के साथ CUY को हम क्या बोलते हैं Q plus iodide तो ये बनाता है R2 Cu Li R2 Cu Li लीथियम 2 है तो एक लीथियम का atom I के साथ जुड़के बनाता है लीथियम iodide ये किस तरीके से रहता है ये इस तरीके से रहता है RR Cu इस पे होता है negative charge ठीक है complex पे लगा दो आप और लीथियम plus फिर हम लोग क्या करते हैं इसके reaction कराते हैं फिर से Rx के साथ ये जो R है ऐसा होता है कि आपके इस वाले R से ये different हो सकता है different होगा तभी तो unsymmetrical बनेगा same रहेगा तो symmetrical ही बना देगा तो यहां से क्या होता है ये जो R group है alkyl group है ये इस पर करता है attack ये यहां से निकलता है और ये क्या बनाता है ये बनाता है R R' higher alkyne ठीक है ये बनाएगा R Cu और lithium हैलोजन के साथ जोड़के बनाएगा L I X थोड़ी सी बड़ी reaction है थोड़ी सी complicated से भी हो जाती है 11th में बच्चों के लिए इसलिए आपके syllabus से इसको भई हटा रखा होता है टीचर्स नहीं कराते बट मैं तो कराना प्रिफर करती हूँ क्योंकि देखो हर चीज कहीं नग ही काम आती है ठीक है तो इसको नोट करिए इस इस यॉर कोरे हाउस रियाक्शन जैसे कि माल लो सपोस इसी में मैं आपको बता देती हूँ माल लो सपोस आपके पास था यहाँ पर CH3 ठीक है यहाँ पर भी CH3 आएगा यहाँ पर भी CH3 का होल्ट ट्वाइस आएगा आप अगर यहाँ पर ले रहे हो CH3 CH2 अलग आपने क्या लिया अलकाइल ग्रूप तो यह जब CH3 इस पर अटाक करेगा तो यह क्या बनाएगा यह बनाएगा CH3 CH2 CH3 odd number of carbons आ गए न अलकेन तो अनसिमेट्रिकल अलकेन के लिए हम लोग कोरे हाउस reaction को यूज करते हैं ठीक है वोड्स reaction से अनसिमेट्रिकल अलकेन की इल्ड अच्छी नहीं आती इसी लिए हम लोग क्या करते हैं हम लोग अनसिमेट्रिकल अलकेन के लिए कोरे हाउस reaction का help लेते हैं मतलब उसकी मदद लेते हैं यहां से अनसिमेट्रिकल अलकेन बनाते हैं ठीक है नोट करिए इसको ठीक है third है third heading डालिए by cyanide group या cyanide method third जो डालना है डाल लो ठीक है third क्या होता है आपके पास by cyanide group by cyanide group साइनाइड ग्रुप से हम लोग कैसे उसको conversion में हम लोग यूज कर सकते हैं साइनाइड ग्रुप की reaction बहुत अजान है जैसे मान लीजे आपके पास alkyl halide है और आप इसकी reaction करा रहे है KCN के साथ halogen जादा electro negative होते है electron को अपनी तरफ pull करते है इन पे charge आता है partial negative carbon पे आता है partial positive KCN कैसे टूटता है K plus Cn minus ये negative charge जो है ये attack करता है plus पर यहाँ से halogen leave करता है क्योंकि ये bond weak होता है ठीक है तो ये बनाता है RCN plus KX अब हम ये चीज़ देखेंगे कि हम कैसे इस step को use कर सकते हैं conversion के लिए जैसे कि for example मैंने आपको कहा कि बेटा आपके पस methanol है और मुझे methanol से ethanol बना कर दिखाओ तो सबसे बहले आपने क्या किया methanol से ethanol बनाने के लिए observe कि क्या क्या चीज़ें हमें यहाँ पर मिल रही है या हम देख पा रहे हैं observe कर पा रहे हैं या एक carbon है या दो हो गए carbon बढ़े पर क्या carbon बढ़े तो alkane की form में बढ़े alcohol है ना ये तो alkane तो है नी तो woods reaction पत्ता साफ core house पत्ता साफ मतलब वो दो reaction तो हट गई अब cyanide पर बढ़ते हैं cyanide process के बारे में हम लोग सोच सकते हैं कि अच्छा alcohol है पर क्या हम किसी तरीके से alcohol को alkyl halide बना सकते हैं क्योंकि हमें ये पता है alkyl halide जो है वो बहुत reactive होता है cx bond उसमें बहुत weak होता है जल्दी तूट जाता है हमारे लिए reaction carried out कराना है practically सोचो ना जो weak bond है जल्दी तूटेगा जल्दी react करेगा reaction फटाफट हो जाएगी simple है ना तो ठीक है भई हम alkyl halide अगर हम alcohol को alkyl halide में किसी तरीके से change कर दे तो हम उसकी reaction के cn के साथ करा के कारवन बढ़ा सकते हैं फिर हम cn के बाद आगे का देखेंगे कि क्या हो सकते हैं तो चलो इतना तो हमें थोड़ा से एक path मिल गया track मिल गया सोचने का कि क्या क्या किया जा सकता है ठीक है तो अब देखो alcohol से alkyl halide बनाने के क्या क्या तरीके होते हैं हेलो अलकेन में जब आप पढ़ोगे preparation सबसे पहला आपके पास मतलब यही topic आता है जो यहाँ पे इस time use होगा alcohol से alkyl halide बनाने के तरीके देखो क्या है आप Lucas Reagent की मदद ले सकते हो HCl डाल सकते हो ZnCl2 की presence में आप PX3 डाल सकते हो आप PX5 डाल सकते हो आप SOCl2 थायोनिल ख्लोराइड डाल सकते हो बेस्ट मेथड जो मैंने आपको पढ़ाया था क्योंकि इसमें बाय प्रोड़क्ट SO2 और HCl Escapable Gas की फॉर्म में निकलता है और आपको Pure Alkyl Halide मिलता है इसलिए के आरिती की चैप्टर पढ़ना बहुत ज़रूरी है कुछ भी डाल सकते हो आप जो जो भूल गए है मैंने क्या बोला है लिख देती हो उनके लिए HCl डाल सकते हो Anhydrous ZnCl2 की प्रेजन्स में ठीक है पूरा लिख लेना आप इसमें Px3 डाल सकते हो आप इसमें Px5 डाल सकते हो आप इसमें SoCl2 डाल सकते हो यह मैंने Variety बताई है डालना एक ही है इसमें कोई एक ही डालना है जो अच्छा लगे वो ठीक है तो अब यह क्या करेगा यह बना देगा CH3Cl क्या बना देगा CH3Cl अब इस पे partial negative है इस पे partial positive है ठीक है KCN डालूंगी तो इसी तरीके से attack करेगा CH3 पे और यह बनाएगा CH3CN बहार क्या निकलता है Kx तो यहां से क्या बहार निकल रहा है KCl क्लियर है ठीक है अब देखो यह जो CN है कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में यहां पे होता है टिपल बॉंड अगर मैं अगर मैं किसी तरीके से यहां पे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन attach कर दूँ ठीक है तो यह बन जाएगा अमीन और अगर अमीन अमीन में आपको अमीन वाला चेप्टर आना चाहिए अमीन आगया अमीन की रियक्शन इंट्रडीउस होगी अमीन में अगर आप डाइजोनियम सॉल्ट बना दो उसका हाइड्रोलिसिस कर दो या आप डाइजोटाइजेशन एक ही बात है ठीके डाइजोटाइजेशन अगर आप कर दो तो आपको अलकोहल मिल जाता है हो गई रियक्शन क्या था ठीके तो हम क्या करेंगे इसमें लीथियम अलुमीनियम हाइड्राइड डालेंगे सबसे बढ़िया तरीके का रिड्यूसिंग एजेंट होता है रेडाक्शन कर देगा हाइड्रोजन को जोड देगा तो ये बनाएगा CH3 CH2 NH2 बन गया अमीन अमीन में कर दो डाइजोटाइजेशन डाइजोटाइजेशन के लिए NaNo2 sodium nitrite डालते है हम लोग तेमपरेचर रहता है आप चाहो तो डाइजोटाइम सॉल्ट बनाके हाइड्रोलेसिस करके दिखा सकते हो या आप सीजा यहाँ पे लिख भी सकते हो and हाइड्रोलेसिस H3O प्लस या वाटर भी आप लोग सिंपली लिख सकते हो तो ये बनाएगा CH3 CH2OH तो ये ही तो बनाना था ठीक है अब इसी सेम रियाक्शन को हम लोग चौथे मेथट से करकर देखते हैं इसी सेम रियाक्शन को हम लोग फोर्थ मेथट से करकर देखते हैं फोर्थ मेथट क्या है हमारा फोर्थ है बाई ग्रिगनार्ड मेथट बाई ग्रिगनाड रिएजेंट इस मेथड से हम लोग अब करके देखेंगे ठीक है ग्रिगनाड रिएजेंट का जनरल फॉर्मूला क्या होता है आर एमजी एक्स बहुत इंपोर्टेंट रिएजेंट होता है पता होना चीया आपको इसके बारे में माल लीजे हमें दे रखा है चेंज करना है इसे इथेनॉल में, ठीके, क्लियर है, ठीके, तो आप सबसे पहले दिमाग में ये आएगा, कि हम इसे अलकाइल हलाइड में चेंज करेंगे, अलकाइल हलाइड में चेंज करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं हापे लिख रही हूँ, PCL3, सपोस, तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा, CH3Cl, अब अलकाइल हलाइड बन गया, इसमें हम डालेंगे, मेगनीशियम, ठीके, मेगनीशियम डालेंगे, तो ये क्या कि हमारे पास एक कार्बन है, और हमें एक कार्बन और बढ़ाना है, तो हम क्या कर सकते हैं, ग्रिगनार्ड की रियक्शन करा सकते हैं, अल्डी हाइड से, अल्डी हाइड में देखो क्या है, कार्बोनेल ग्रूप, ऑक्सीजन क्या होता है, ज्यादा इलेक्ट्रो नेगिट यह negative करेगा इस पर attack ठीक है वहाँ पर नहीं दिखा सकती हूँ मैं attack करते वे यहाँ पर अलग से दिखा देती हूँ convergence में हम attack करके नहीं दिखाते हैं ठीक है तो यह negative करेगा इस positive पर attack double bond change हो जाएगा single में, carbon के already यहाँ पर 4 bond है, जब यह नया bond बनेगा, तो यह अपना double bond जो है, उसको reduce कर देगा single में, और oxygen जादे electronegative है, इसलिए bond के electron oxygen पे shift हो जाएगे, ठीक है तो यह बनाएगा CH3 ध्यान से देखो, इस CH3 ने इस carbon पर attack किया इस carbon पर 2 hydrogen है और एक है oxygen O 4 electron पहले से थे इस bond के 2 आ गए accept किया है, इसलिए minus, ठीक है, magnesium plus CL, ठीक है जब bond बना हुआ था, तो partial charge था, जब bond तूट गया, तो complete positive है ठीक है, उसके बाद, आप इसका कर दो hydrolysis, तो यह बनाएगा H3 water है, H plus OH minus की form में तूटेगा plus उसके पास जाएगा जिस पर negative है, तो यह बनाएगा CS3, CH2 OH, ठीक है और negative उसके पास जाएगा जिसके पास positive है, by product बनता है, Mg OHCl clear है, ठीक है तो यानि कि जब आप इसके और इसके reaction कराओगे तो आपका क्या बन जाएगा आपका बन जाएगा, ethanol और by product क्या निकलेगा Mg, OH, CL ठीक है, note करिए ठीक है, तो आज हम लोग यहीं पर stop कर रहे हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जो हमने आज यह चार रियक्शन पड़ी हैं इनहीं पर question practice करेंगे ठीक है, एक lecture question practice का आएगा, फिर उसके बाद हम लोग third lecture में discuss करेंगे कि कारवन को कैसे कम किया जा सकता है, ठीक है आपको video lecture कैसा लगा मुझे comment section में जरूर बताईए और अगर आपको यह video पसंद आया है, तो please इसे like करें, share करें channel को subscribe करें जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ अपना ध्यान रखिए thank you